हलो स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में और बीट्यूपी के द्वारा एक लेटेस्ट और ऑफीसियल अपडेट जारी किया गया है लखनाव दिनांग 23922 की देट में और यह जो अपडेट है आप सभी बच्चों के लिए काफी जादा इंपोर्टेंट है हो सकता है अभी आप आपको इसकी जरूरत ना पड़े लेकिन बाट में भी आपको इसकी जरूरत पड़ सकती है कैसे कर्यक्शन करना होता है आपके नाम को लिएक है... पर द्राम शभीक मालूमें कि जादी हो गया है मेच छात छातरा के नाम एवं पिता नाम में वर्तनी संसोधन के संबंद में ठीक है और ज्यादा तर यह दिकत फानेलियर के बच्छों को थी जिए कि उनकी जब फानेल मार्ग सीट आती है अगर यह संसोधन वगएरा नहीं कर करatा है end лай को थीए कि स्केश्च छाती है तो इसको लेकर के है अझालिवास करनेल आपका नाम संभानी में कुछ तीज़ें मिस्टीएकस। तेक्शन मंतों यह मिंदर फोगरेंगे होग होग를 होग उसको त्राऍप नाम कुछ और है डायरेक्टली आपका कुछ और बहुत सारे बच्चों का अधार कारट में होता है सपोस्की आपका सूरज कुमार यादो करके तोटल करके अभी नहीं कि आप उसमें एक व्यास्पैलिंग मिस्टेक्स होंगी सीधा कहने का मतलब बतने के मतलब मतलब physical लग जाता है कुछ उसको लेकर हैं और आपके इसले करें कि आहिं erzählt н今年 सभी आप पताद जरूर देंगे सभी आपको अपने वीडियो को सेर जरूर कर देंगे इस सभी बच्चों को इनफर्मेशन देखिए आपके एक माल लिए कि आप में सेर किया हो सकता है आपका इसमें कुछ दिक्कत ना हो आपका डाटा गरबर ना हो लेकिन आपके चलते और भी समस्टर यानि वार्षीक वीशेस बैट परिपर परिशा का परड़ाम दिनांग 29222 को घोशित किया जा चुका है परिशत द्वारा जारी परिशा परड़ाम में यदि किसी छात्र की नाम अथो पिथा के नाम में वर्तनी संसोधन वांचित है देखिए वर्तनी कहा जा रह है तो संबंदित छात्र छात्रा द्वारा परिशत की वेबसाइट यानि कि आप खुद जाके करेंगे कैसे करना अभी में आपको बताऊंगा www.b2p.ac.in पर उपलद लिंक जनहित सर्विशेज का परियोग करते हुए संबंदित छात्रा द्वारा आवेदन संबिट किया ज करेंगे और वहां से आप संसोधन करके सब्मिट कर देंगे जब आप सब्मिट करेंगे तो डाता आपके कॉलेज में जाएगा आपके इंस्ट्यूट लॉगिन पर जाएगा वहां से कॉलेज सारी चीज़ों को देखेगा कि हाँ अब यह नहीं कि आपने पूरा नाम ही संसोधन के आविदन किसी जर्शा में परिश्रत तो आपने सम्मिट किया पूरा ही चेंज कर दिया आपने सम्मिट किया कॉलेज में इंस्टोटूट में अब क्या करेगा और आपके फाइनल मार्ट इस तरीके से सही उकसारीशी जाएंगी यहां भी अता आपको निर्देशित किया जाता है कि सनलग दिशा निर्देश के अंसार अपनी संस्था के अधिनरत छात्राव को सुचित करते हुए आवेदन करवाना सुनिशित करें अंक-तालिका प्रिंट होने के पस्चात किसी विदासा में संसोधन नहीं किया जाएगी जब आपकी अंक तालिका क्या यानिक कि आपकी माक्षेट्ट अगरा प्रिंट हो जाएगी उसके बास एक कोई संसोधन नहीं होगा तो इस पर विशेश ध्यान देंगे सभी बच्ची जिसके हेतु संस्था एवं संबंदी 16 स्वयम जिम्मदार होंगे अता आप सभी को निर्देशित किया जाता है कि 15-10-22 तक उक्त कारी पूड कराना सुनिश्चित करें यानि कि 15-10-22 तक लास्ट जेट कह लिए है यह विशेश ध्यान दिया जाए कि कि किसी भी संस्था दोरा पूरा नाम अथवा पिता का नाम संसोधर के आभिज़त किसी भी दसा में परिशत को अगर सारी ना किया जाए यादि किसी भी संस्था दोरा ऐसा किया जाता है तो एसे संस्थाओं को चिन्हित करते हुए विरुद अनुसासनात्मक करवाई की जाएगी अभी मैंने आपक इस छात्राओं के नाम पिता के नाम में संसोधन करवा सकते हैं इसके लिए छात्राओं को परिशत की वेबसाइट बीटी डॉट एसी डॉट इनक के मादर म से जन्हिंत गारेंटी एक्ट का चुनाव करना होगा अभी मैं आपको बता रहा हुँ लाइब चलके तरफ़ चाथ चात्र अधि प्रथम बार जनहीद सेवा को उपयोग कर रहा होगा तो उसको अपना पंजिकरण करना आनिवाद है यहाँ पर पहली बार यूज कर रहा है तो आपको एक रई स्टेशन भी अलग से करना होगा वहाँ पे ठीक है और आनिवाद है जो कि अत्यांत बार करके रिका दू कहां से यह सारी चीजेश होंगी करना है में उसके बास आपर जो सबस्कर करना है और उस आगर करना चाहते हैं तो यौह पर पासवब करना हों यौद करना है उसके पर आपको नीचे से तीश्रे डियाने कि सव्वार्र किस उसे पर को क्लिक करना है उसके पर पर आपको फ्वार्ट सबैराइब पीज़ेंट लॉगिन में आपको इन्रोल्मेंट नमबर और यहां पर आपको पासवर्ड फिलर करना है फिर आपको लॉगिन पर क्लिक करना है उसके पास सारी पोर्टल आपके पास ओपेंड होते आएंगे जो भी आपको करेक्शन वगएरा करना रहेगा उसको आपके नाम पिता के नामे जो भी नॉर्मल से तुरूटी होगी उसको आप सही करके समिट कर देंगी अब यहां पर बहुत सारे बस्ते सोच रहेंगी इन्रोल्मेंट नमबर तो मेरे पास है पासवर्ड कौन सा भरे यूराइज वाला भरे या फिर कौन सा तो यूराइज वाला नहीं अभी आपको पीशे आपने देखा आपके ओफिशेल नोटिस में दिया गया था कि आपको जनी हीद पोर्ट पे यानि कि वन टाइम करिए कि जो आपका पोर्टल होता है वहां पर आपको एक बढ़ जा करके रिजिस्टेशन करना होता है और वहां पर जाब आपको आपको आपको मिलता है तो यहां पर वही आपको पासवर्ड फिल अपकरना होता है तो आई होप कि वीडियो आपको इन्फर्मेटिव लोगा होगा उस तरीके से जाकर कि आप सारी चीज़ों को देखकर सब्मिट कर देंगे जो भी आपका डाटा इनकरेक्ट होगा अगर कुछ च प्रुडियो में